Hello Friends, Welcome to Potluck Recipes हमने अपने पिछली रेसिपी विडियो बिहार स्पेशल गुगनी मुडी में आप सब के साथ आज की रेसिपी की कुछ छलक दिखाई थी हमारी आज की रेसिपी एक बहुत ही असान और जल्दी से तयार हो जाने वाली साग है जो आप चावल के साथ खा सकते हैं आएए बनाते हैं इस डिश को पर सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें इससे पोटलक रेसिपी इसकी हर एक रेसिपी विडियो की जानकारी आपको मिलती रहेगी और ये बिलकुल निशुल्ख है एक गरम कडाई में डाले दो से तीन बड़े चमच सर्थो का तेल जब तेल अच्छे से गरम हो जाए और इसका रंग भी थोड़ा सा बदल जाए तो इसमें डाले तीन से चार सूखी लाल मिर्चे आधे से एक छोटा चमच का लॉंजी आठ से दस पारीक कटे लहसुन एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्यास थोड़ी दिर के लिए चलाएं इस चैनल पर हमारी अगली रेसिपी बिहार की बहुत ही प्रसिद डिश है जिसका नाम है दाल पिठा वैसे तो इस डिश को तयार करने में काफी समय लगता है पर हमने अपने चैनल के लिए इसका एक शॉटकट मेथड तयार किया है जिसमें आपको किसी भी तरेके की चॉपिंग और कटिंग करने की अवश्रक्ता नहीं होगी डाल पिठा एक तरेके का राइस टंपलिंग है जो बहुत ही हल्दी होता है और ग्लूटिन फ्री भी होता है हमारे चैनल पर आने वाली सभी रेसिपी वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले जब प्यास सुनेहरा हो जाए तब हम इसमें डालेंगे दो बंडल बारी कटा हुआ कोलमी साग हम इसको दो भागों में डालेंगे दुबारा अच्छे से चलाए थोड़ी देर में बाकी का चौप किया हुआ कोलमी साग भी डाल दे कलमी साग मुख्य तोर पर दक्षनीमपूर्व एशिया में पाया जाता है और इसका सबसे पहले उलेख चिन राजवन्ष के दौरान किया गया था कोलमी साग में अच्छी कासी मात्रा में विटामिन C होता है जो इम्यून सिस्टम को बहतर करता है साथ ही इसमें मौजूद विटामिन A स्किन और अंगो के लिए काफी कारगर साबित होता है इसमें मौजूद विटामिन C घाओ को जल्दी भढ़ने में मदद करता है साथ ही इसमें मैंगनीशियम, कैल्शियम, मैंगनीज, फॉस्फोरस और आइरन भी मौजूद होता है इस डिश के बारे में और रोचक जानकारियों के लिए हमारे साथ बने रहें गैस फ्लेम को मध्यमाच पर ही रखें अब इसमें बिल्कुल भी पानी ने डालेंगे क्योंकि यह अपने ही मौईस्चर में पकेगा भारत में कुलमी साथ पश्चम बंगाल में बहुत ही प्रसित है और उसे वहाँ बॉयल्ड राइस के साथ खाया जाता है हाला कि यह कम सामगरी और जटपट से बन जाने वाली डिश है लेकिन इन पत्तों को धोते समय बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है रिसर्च से साबित हुआ है कि कुलमी साथ के सेवन से एक लोलेस्ट्रॉल और ट्राइगलेकोसाइड के स्तर में भी कमी आती है और आयूरवेदा के अनुसार इसका इस्तमाल, जॉंडिस और लिवर के प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने के लिए भी किया गया है अब इसमें डाले स्वादनुसार नमक, इसमें हम थोड़ा कम नमक ही डालेंगे अच्छे से चलाएं हम इसको तब तक चलाएंगे जब तक इसका पानी सूख न जाए पीच पीच में अच्छे से चलाते रहें अब ये सर्फ करने के लिए एकदम तयार है गर्मा करम स्टीम ड्राइस के साथ एंजोई करें इस चैनल पर हमारी अगली रेसिपी बिहार की बहुत ही प्रसिद डिश है जिसका नाम है दाल पिठा वैसे तो इस डिश को तयार करने में काफी समय लगता है पर हमने अपने चैनल के लिए इसका एक शॉटकट पेथर्ड तयार किया है जिसमें आपको किसी भी तरेके की चॉपिंग और कटिंग करने की आवश्रक्ता नहीं होगी दाल पिठा एक तरेके का राइस टंपलिंग है जो बहुत ही हल्दी होता है और ग्लूटेन फ्री भी होता है हमारे चैनल पर आने वाली सभी रेसिपी वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले हमारे चैनल को यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूले धन्यवाद